Good morning students, welcome to Learners Academy.
Good morning.
Good morning sir.
Good morning. Okay, so this is the revision series of your class ninth syllabus और उसके अंदर चैप्टर नंबर वन, ऐसा नहीं है कि पहला ही चैप्टर चल रहा है, उस सीरीज में chapter number one number system अपन शुरू करेंगे। उसके सीरीज में पहले चैप्टर्स भी हो गए, बट हम इसको लेट शुरू कर रहे हैं। सो नंबर सिस्टम का आज अपन रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे नंबर्स की। किसकी बात करेंगे बच्चों? किसकी करेंगे? नंबर्स की। वन सेकंड,
Numbers.
ठीक है। तो दुनिया में दो तरह के नंबर्स होते हैं, ठीक है। ये सब आपने बनाया हुआ होगा, आप एक बार है ना अपने नोट्स भी खोल लीजिए, उसी से रेफरेंस लेते रहिए, बाहर फिर से नोट करने की जरूरत नहीं है, अपन रिवाइज कर रहे हैं केवल सारी चीजों को। तो दुनिया में दो तरह के नंबर्स होते हैं, एक नंबर्स होते हैं रियल, एक नंबर्स होते हैं इमेजिनरी, ठीक है। एक नंबर्स होते हैं रियल, एक नंबर्स होते हैं इमेजिनरी। इमेजिनरी नंबर्स तो अभी तक हमारे कोर्स में है नहीं, इवन अगले साल भी नहीं आएँगे, वो आएँगे इलेवंथ से। If you choose mathematics as your further career, तो ये आप इमेजिनरी नंबर से कभी मिल पाओगे, नहीं तो इमेजिनरी नंबर्स केवल इमेजिनरी रह जाएँगे आपके लिए। इमेजिनरी का मतलब क्या होता है बेटा? काल्पनिक, जो कल्पना के अंदर है, जो आपने सोचा है पर रियल में एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है ना। आपने सोचा है कि ऐसा होता होगा बट वो रियल में कभी एग्जिस्ट ना करे, दैट इज इमेजिनरी। और रियल मतलब वास्तविक, जो दुनिया में वाकई में है, एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो अभी तक आपने जितने भी नंबर्स पढ़े, सुने, देखे, लिखे, सॉल्व किए, सारे के सारे क्या हैं? सारे के सारे क्या हैं बेटा? रियल नंबर्स हैं। Is that clear? ठीक है। इसीलिए चैप्टर का नाम अभी तो देखो नंबर सिस्टम अपन पढ़ रहे हैं, यही चैप्टर अगले साल रियल नंबर्स बन के आता है। मतलब रियल नंबर्स के बाहर वो लेके ही नहीं जाएगा आपको टेंथ तक के लेवल में, तो इलेवंथ में आएँगे अपन रियल नंबर से बाहर, ठीक है। तो अब नेक्स्ट टॉपिक हो गया हमारा रियल नंबर्स। भाई नंबर्स चेंज हो गया रियल नंबर्स में, क्यों? क्योंकि नंबर्स हमारे लिए सारे रियल नंबर्स ही हैं, ठीक है। अब रियल नंबर्स दो तरह के होते हैं, इसको आपको डिटेल में देखना है। एक होता है रैशनल और दूसरा होता है बेटा क्या? इरेशनल। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? परिमेय और अपरिमेय संख्या। परिमेय अगर लिखना चाहो तो परिमेय और अपरिमेय संख्या। क्या डेफिनेशन है इसकी? तो सिंपल सी डेफिनेशन है, कोई भी एक ऐसा नंबर, कोई भी एक ऐसा नंबर जिसको आप p अपॉन q यानी फ्रैक्शन फॉर्म में लिख पाओ, जहाँ पे आप p और q को फ्रैक्शन फॉर्म में लिख पाओ, जहाँ पे p और q क्या होने चाहिए? P और q हर हाल में इंटीजर्स होने चाहिए। P और q हर हाल में इंटीजर्स होने चाहिए। अब इंटीजर्स क्या होते हैं वो बताओ, बोलो इंटीजर्स क्या होते हैं? हम्म, बोलो, व्हाट आर इंटीजर्स?
जिन नंबर्स को हम पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते।
वो इंटीजर्स होते हैं।
पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स.
पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स इंटीजर्स होते हैं। ओके
नंबर लाइन पे जो लाइन करे।
अच्छा नंबर लाइन पे जो लाइन करें। तीनों चारों आंसर गलत है। तीनों चारों आंसर गलत है। अभी मैं प्रूव करूँगा क्यों। सबसे पहला आंसर आया जिसको पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सके, वंशिका का। बेटा वो तो रैशनल नंबर्स मैं पूछ रहा हूँ रैशनल नंबर्स की डेफिनेशन में जो आप कह रहे हो ना, जो पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सके, उसमें पी और क्यू क्या क्या ले सकते हो?
सर वो
कुछ भी ले सकते हो या कुछ स्पेसिफिक उनके अंदर रिस्ट्रिक्शंस हैं? तो रिस्ट्रिक्शंस आई कि पी और क्यू इंटीजर्स होने चाहिए। नीचे भी तो देख पा रहे हो स्क्रीन पे, इंटीजर्स का मतलब पूर्णांक, दैट मीन्स पूर्ण प्लस अंक, दैट मीन्स कंप्लीट नंबर्स, जैसे कि one two three four five, minus one, minus two, minus three, zero, ये सब कंप्लीट नंबर्स हैं, इनको इंटीजर्स कहेंगे। इनको क्या कहेंगे? इंटीजर्स। नंबर लाइन पे तो बेटा डेसिमल नंबर्स भी होते हैं, वन और जीरो और वन के बीच में भी इनफाइनाइट नंबर्स हैं, जैसे कि जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव इंटीजर थोड़ी ना, तो ऐसा नहीं कहेंगे कि नंबर लाइन पे लाए होने वाले नंबर्स इंटीजर्स होते हैं। क्लियर है? नंबर लाइन पे decimal numbers, even number line पे तो इरेशनल नंबर्स भी लाए होते हैं। आपको याद हो तो याद क्या होगा, इसी इसी चैप्टर में मैं आपको है ना रूट टू को, रूट टू को नंबर लाइन पे प्लॉट करके बताऊंगा। तो इरेशनल नंबर भी तो लाए हो रहे हैं ना नंबर लाइन पे, तो तो वो इंटीजर्स थोड़ी ना। क्लियर है? बोलो बोलो भाई।
Yes sir.
ठीक है, तो क्या सीखा अभी तक?
Yes sir.
जिस नंबर को p बाई क्यू की फॉर्म में लिख पाए, जहां पे p और q क्या होने चाहिए, p और q क्या होने चाहिए, इंटीजर्स होने चाहिए, ठीक है, यानी कंप्लीट नंबर्स होने चाहिए। और q की जो वैल्यू है, जो q की वैल्यू है वो जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जीरो भी एक इंटीजर होता है। तो आपने कहा सर कि p और q दोनों इंटीजर्स होने चाहिए, तो q जीरो भी हो सकता है, तो मैं जीरो ले लूं क्या? ना, q की वैल्यू जीरो मत लेना, चाहे p की वैल्यू ले लें। ऊपर तो कोई भी इंटीजर रख ले, नीचे भी कोई भी इंटीजर रख ले, लेकिन नीचे जीरो मत रखना। अगर ये फॉलो कर पा रहे हो और वो p बाई क्यू की फॉर्म में लिख पा रहे हो, ठीक है ना, विच कैन बी रिटर्न लिखा है मैंने, विच कैन बी रिटर्न मतलब अपन एफर्ट लगा के उसको लिख सकते हैं क्या? अगर लिख सकते हैं तो रैशनल, और एफर्ट लगा के लिख नहीं पाए, कोशिश करके भी लिख नहीं पाए, तो फिर वो क्या हो जाएंगे, इरेशनल नंबर्स हो जाएंगे। जस्ट इसका उल्टा, any number which is not rational, जो रैशनल नहीं है वो इरेशनल। रैशनल कौन नहीं है? जिसको पी बाई क्यू की फॉर्म में एफर्ट लगा के भी मैं नहीं लिख पाया। क्लियर है यहां तक? क्लियर है? बोलो।
Yes sir.
जैसे कि सेवन बाई थ्री, जैसे कि seven by three, seven complete number है, थ्री कंप्लीट नंबर है।
Yes sir.
जैसे कि two by five, two complete number है, फाइव कंप्लीट नंबर है। जैसे कि वन पॉइंट फाइव, अब वन पॉइंट फाइव अभी पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं है, लेकिन मैं चाहूँ तो उसको फिफ्टीन बाई टेन लिख सकता हूँ। फिफ्टीन कंप्लीट नंबर है, टेन कंप्लीट नंबर है। काट के मैं इसको थ्री फाइव थ्री या फिफ्टीन, फाइव टू या टेन भी लिख सकता हूँ। थ्री भी कंप्लीट नंबर है, टू भी कंप्लीट नंबर है।
ठीक है 3.77 को भी मैं 377 बाय 100 लिख सकता हूँ। 377 अपने आप में कंप्लीट नंबर है 100 भी अपने आप में कंप्लीट नंबर है। थ्री को मैं थ्री बाय वन लिख सकता हूँ कंप्लीट नंबर। ट्वेंटी टू को मैं ट्वेंटी टू बाय वन लिख सकता हूँ, twenty two complete, one complete. Minus thirty six को मैं माइनस थर्टी सिक्स बाय वन लिख सकता हूँ, minus thirty six is a integer, complete number, one is also integer. Minus six twenty five को भी minus six twenty five by one लिख सकता हूँ। रूट फोर को मैं रूट फोर को मैं प्लस और माइनस टू लिख सकता हूँ, प्लस और माइनस टू लिख सकता हूँ। तो प्लस टू को भी आप टू बाय वन लिख पाओगे और माइनस टू को भी आप माइनस टू बाय वन लिख पाओगे। तो दोनों ही केस में रूट फोर भी क्या हो जाएगा, रैशनल हो जाएगा। सिमिलरली रूट नाइन को भी आप क्या लिख पाओगे, प्लस और माइनस थ्री, प्लस थ्री को भी आप थ्री बाय वन और माइनस थ्री को भी आप माइनस थ्री बाय वन लिख सकते हो। ये भी पी बाई क्यू की फॉर्म में आ गया जहाँ पे पी और क्यू इंटीजर्स, ये भी पी बाई क्यू की फॉर्म में आ गया जहाँ पे पी और क्यू इंटीजर्स। तो all of the examples given below are of are of rational numbers. In example में किसी को कोई डाउट है कि सर ये रैशनल कैसे हुआ, समझ नहीं आया? किसी को भी कोई डाउट है इनके रैशनल होने पे? किसी को भी कोई शक है इनके रैशनल होने पे? है तो पूछो। हम्म ओके, चलो इरेशनल नंबर्स की बात करते हैं।
नो।
तो जैसा कि मैंने कहा इरेशनल नंबर्स मतलब वो नंबर्स जो रैशनल नहीं है वो इरेशनल है, any number which is not rational. ठीक है, जैसे कि रूट टू ले लिया मैंने। अब रूट टू को आप पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखना चाहो तो आप रूट टू बाय वन लिख सकते हो, ज्यादा से ज्यादा आप ऐसे कर सकते हो। बट ऐसा लिखने के बाद पी और क्यू इंटीजर्स भी तो होने चाहिए थे, तो ये क्यू तो इंटीजर हो रहा है, ये तो इंटीजर हो रहा है, ठीक है। But what about root two? Root two is not a integer, root two integer नहीं है ना, कंप्लीट नंबर नहीं है। रूट टू की value one point four one four ऐसे होती है, वो कंप्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट वैल्यू है, कंप्लीट वैल्यू ही इंटीजर में आती है। तो वो it is not a integer, it is a integer. तो पी और क्यू दोनों इंटीजर होने चाहिए थे, इसीलिए इस नंबर को क्या कहेंगे, इरेशनल नंबर कहेंगे। समझ आया? बोलो।
Yes sir.
Yes.
ठीक है। और दुनिया में ऐसे भी बहुत सारे नंबर्स हैं, रूट थ्री, रूट फाइव, और जरूरी नहीं है रूट वाले ही नंबर हैं, और भी जो रूट वाले के अलावा भी कुछ नंबर्स हैं, लेकिन अभी वो आपके कोर्स में नहीं आएँगे क्योंकि उतनी ज्यादा डिटेल में आपने चीजें सीखी नहीं है। तो अभी के लिए तो आप ये याद रखो कि रूट के अंदर वाले जो नंबर्स होते हैं ना, जो सॉल्व नहीं हो पाते हैं, जैसे रूट टू सॉल्व नहीं हो पाता, रूट थ्री सॉल्व नहीं हो पाता, रूट फोर सॉल्व हो जाता है तो वो रैशनल की कैटेगरी में आ गया। रूट फाइव सॉल्व नहीं हो पाता, रूट सिक्स सॉल्व नहीं हो पाता, रूट सेवन भी नहीं हो पाता, रूट एट भी नहीं हो पाता, लेकिन फिर रूट नाइन सॉल्व हो जाता है तो वो इरेशनल नहीं बनेगा, फिर वो रैशनल की कैटेगरी में आ जाएगा। तो रूट के अंदर के सारे के वो नंबर जो सॉल्व हो पा रहे हैं वो तो रैशनल में, जो नहीं हो पा रहे हैं वो इरेशनल। और एक पाई को भी हम क्या लेंगे, इरेशनल की कैटेगरी में लेंगे, बिकॉज पाई की वैल्यू जो अपन ट्वेंटी टू बाई सेवन मांगते हैं वो एक्सपेक्टेड वैल्यू होती है, वो अपन केवल इसलिए मान लेते हैं ताकि अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। बट बिकॉज पाई की वैल्यू अभी तक फिक्स किसी को भी पता ही नहीं है, आज तक नहीं पता लग पाई, मतलब एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता पड़ पाई, एक्सपेक्टेड वैल्यू पता पड़ी है, तो इसीलिए इसको भी हम इरेशनल की कैटेगरी में ही मानेंगे।
भाई इसको पी बाई क्यू की फॉर्म में मैं लिख ही नहीं सकता क्योंकि इसकी एक्सपेक्टेड इसकी एग्जैक्ट वैल्यू पता ही नहीं तो इसलिए इसको भी हम एक इरेशनल नंबर की कैटेगरी में डालेंगे। यहाँ तक क्लियर है सभी को? बोल दो, यहाँ तक क्लियर है सभी को?
Yes sir.
ठीक है, अब रैशनल इरेशनल में भी रैशनल वाली कैटेगरी पकड़ रहा हूं मैं, और रैशनल वाली कैटेगरी को भी कुछ कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। Special categories of numbers within rational numbers, rational numbers के अंदर भी कुछ कैटेगरीज बना दी। इरेशनल को छोड़ दो अब साइड में। देखो पहले नंबर्स लिया, रियल इमेजिनरी, इमेजिनरी को छोड़ दिया साइड में। अब रियल पे बात करी, रियल अगेन दो टाइप्स में, रैशनल इरेशनल। अब फिर इरेशनल को छोड़ दिया, अब केवल रैशनल नंबर्स की बात कर रही है, रियल में भी रैशनल की बात कर रहे हैं। तो रैशनल नंबर्स की जो कैटेगरी बनाई, एक तो इंटीजर्स, जैसा कि अभी अपन ने ऊपर डिस्कस किया। इंटीजर्स क्या होते हैं? Integers are the numbers which are complete and not fractional और इनकम्प्लीट, ठीक है ना। ऐसे नंबर्स जो कंप्लीट होते हैं, फ्रैक्शनल नहीं होते हैं, या यूं कहूं इनकम्प्लीट नहीं। फ्रैक्शनल क्या होता है? जैसे वन बाय टू फ्रैक्शनल है, थ्री बाय फोर फ्रैक्शनल है, ऐसे फ्रैक्शनल नंबर्स नहीं, कंप्लीट हो, ठीक है ना, इनकम्प्लीट ना हो। फॉर एग्जाम्पल देखो, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, ये नंबर लाइन के ऊपर रखे हुए ये नंबर्स इंटीजर्स हैं, लेकिन केवल यही नंबर्स इंटीजर्स हैं ऐसा नहीं कहा मैंने, ठीक है। या फिर मैं यूं कहूंगी नंबर लाइन पे होने वाले सारे नंबर्स इंटीजर्स हैं, ऐसा नहीं कहा मैंने। इसके बीचों बीच में बहुत सारे ऐसे नंबर्स भी हैं जो नॉन इंटीजर्स भी हैं, बट ये जो नंबर्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये इंटीजर्स हैं, ठीक है। ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं, ये नेगेटिव भी हो सकते हैं, और इवन ये न्यूट्रल भी हो, न्यूट्रल मतलब जीरो भी हो सकता है, ठीक है। पहली कैटेगरी क्लियर है इंटीजर्स वाली, कंप्लीट नंबर्स, सिंपल सी भाषा में याद रखो, पूर्णांक, पूर्ण प्लस अंक, कंप्लीट नंबर्स, बोलो याद रहेंगे,
Yes sir.
Whole numbers. अब सुनिए, इसके अंदर से, इस इंटीजर्स में से ये नेगेटिव नंबर्स हटा दो तो जो बच गए वो होते हैं होल नंबर्स। समझ आया क्या? अरे बोलो ना बबुआ, समझ आया क्या?
Yes sir.
इंटीजर में से नेगेटिव इंटीजर्स हटा दो, नेगेटिव इंटीजर्स हटा दो, जो बच गए वो क्या हैं? होल नंबर्स। यानी कि जीरो से काउंटिंग अगर शुरू कर दूं, zero one two three four five, तो वो होल नंबर्स होते हैं। Whole numbers are non negative integers, non negative integers. Non negative integers में मतलब न्यूट्रल इंटीजर काउंट होगा, जीरो काउंट होगा, और सारे के सारे पॉजिटिव इंटीजर्स भी काउंट होंगे। तो न्यूट्रल प्लस पॉजिटिव का कॉम्बिनेशन, यानी जीरो प्लस सारे पॉजिटिव इंटीजर्स का कॉम्बिनेशन मिलके क्या बनाता है? होल नंबर्स, जैसे कि zero one two three four and so on. Clear है होल नंबर्स? बोलो।
क्लियर है क्या होल नंबर्स?
यस।
ठीक है, होल नंबर्स के बाद नेक्स्ट कैटेगरी आप सबने गेस कर ली होगी क्या होता है होल नंबर्स के बाद, बोलो गेस करी नेक्स्ट कैटेगरी क्या होगी? Natural numbers.
Natural number.
देखो छटनी कर रहे हैं अपन, बड़े सारे नंबर से छटनी करके छोटे पे आए, फिर छटनी करके छोटे पे आए, फिर छटनी करके छोटे पे आए, ऐसे कैटेगरीज बनती जा रही है। तो होल से भी फिर छटनी कर दी, जीरो को हटा दिया वहाँ से, तो नेचुरल नंबर्स बचे। नेचुरल नंबर्स का सिंपल सा मीनिंग होता है, बचपन में जहाँ से काउंटिंग स्टार्ट करी थी और शुरुआत में जो नंबर्स बच्चों को सिखाते हैं वो सारे नेचुरल नंबर्स हैं। कहाँ से सिखाते हो बच्चों को नंबर स्टार्ट पढ़ाना? माइनस फाइव से सिखाते हो क्या बच्चों? याद करो, minus five, minus four, minus three, ऐसे सिखाते हो बच्चों को? ये कैसे सिखाते हैं बोलो? बचपन में कहाँ से सिखाते हैं बोलो? काउंटिंग बोलो,
वन से।
वन से, वन टू थ्री फोर, यहीं से सिखाते हैं, तो वो नेचुरल नंबर्स हैं। यूँ कहूँ कि इंटीजर्स में से नेगेटिव तो हटा ही चुके थे होल नंबर्स बनाने के लिए, न्यूट्रल भी हटा दो, केवल पॉजिटिव इंटीजर्स रख दो, केवल पॉजिटिव इंटीजर्स रख दो, तो पॉजिटिव इंटीजर्स जो होते हैं वही नेचुरल नंबर्स होते हैं, वही नेचुरल नंबर्स होते हैं। ठीक है, देखो क्या कहता है नेचुरल नंबर्स के बारे में। Natural numbers are positive integers, और इससे ज्यादा कहेगा भी क्या, natural numbers are positive integers, one two three four five. Natural numbers positive integers होते हैं, whole numbers non negative integers होते हैं। Natural numbers positive integers, whole numbers non negative integers. Clear है यहाँ तक सारी बातें? यहाँ तक क्लियर है सबको बताओ? ठीक है, नेक्स्ट कैटेगरी आती है इवन और ऑड की। सब जानते हैं इवन और ऑड, बचपन से सीखते आ रहे हैं, रिवाइज करते हैं। इवन और ऑड सबसे पहली बात तो इंटीजर्स होंगे, जो कंप्लीट नंबर्स हैं वही होंगे इवन और ऑड। ठीक है, उन इंटीजर्स में से जो इंटीजर्स दो से डिवाइड हो जाएँ वो तो हैं इवन, जो ना हो वो हो जाएँगे odd. Even numbers are the integers which are divisible by two, odd numbers are the integers which are not divisible by two. यानी इंटीजर्स हैं बहुत सारे, उसमें से अब छांट लो, जो जो दो से डिवाइड हो रहे हैं वो इवन है, जो दो से डिवाइड नहीं हो रहे हैं वो ऑड है। जैसे कि नेगेटिव से शुरुआत करें तो माइनस एट, उसके इधर भी है, लेफ्ट साइड में भी बहुत सारे हैं ना, माइनस एट, फिर minus six, minus four, minus two, zero, zero even में आएगा याद रखना है ना, फिर two four six eight ten, ये सारे इवन है, क्योंकि इन सबको मैं टू से परफेक्टली डिवाइड कर सकता हूँ, कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा। लेकिन जो ये नंबर्स हैं जैसे minus seven, minus five, minus three, minus one, negative में आ जाओ, पॉजिटिव में आ जाओ, one three five seven है, न्यूट्रल कोई ऑड इंटीजर कभी भी कोई न्यूट्रल नहीं होता, इवन ही होता है न्यूट्रल जीरो है ना। और इसको टू से डिवाइड करें तो फिर क्या होगा, कुछ कुछ रिमाइंडर बच जाएगा। जैसे माइनस सेवन को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर बचेगा, माइनस थ्री टाइम्स कट जाएगा और माइनस वन बच जाएगा। माइनस फोर से माइनस टू टाइम्स कट जाएगा, फिर माइनस वन बच जाएगा। यहाँ पे माइनस वन टाइम कट जाएगा, यहाँ पे कट ही नहीं रहा, यहाँ पे भी नहीं कट रहा, यहाँ पे वन रिमाइंडर, यहाँ पे टू वन रिमाइंडर, यहाँ पे भी वन, सब में वन वन रिमाइंडर बच रहा है। तो रिमाइंडर बचता है, यानी पूरा पूरा टू से डिवाइड नहीं होता है, तो उनको क्या कहते हैं, ऑड नंबर्स कहते हैं। Is this clear, even and odd?
बचपन से सीखते आ रहे हो even number odd number but पहले केवल पॉजिटिव नंबर्स नेचुरल नंबर्स में ही सीखे थे। अब अब हमारे पास केवल पॉजिटिव नंबर्स नहीं, अब हमारे पास नेगेटिव नंबर्स भी है ज़ीरो भी यानी हमारे पास बहुत सारे इंटीजर्स हैं। तो इंटीजर्स में अब इवन और ऑड देखो, यानी नेगेटिव इवन नंबर्स भी हो सकते हैं पॉजिटिव भी हो सकते हैं नेगेटिव ऑड नंबर्स भी हो सकते हैं पॉजिटिव ऑड नंबर्स भी हो सकते हैं। ठीक है क्लियर है? बोलो। क्लियर है क्या? यहाँ तक?
यस।
ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
ये वन बाय वन उठा लिया करो, जैसे minus three minus one one three, एक छोड़कर एक। तो ये तो ऑड सीरीज़ बन रही है इवन सीरीज़ जो बच गई, minus two, zero, two and so on. इसके इधर भी जाएगी, इसके इधर भी जाएगी, सिमिलरली ये भी इसके इधर जाएगी और ये भी इसके इधर जाएगी, ऐसे चलती जाएँगी, एक छोड़ के एक। तो ये इवन और ऑड होते हैं, ठीक है। इवन और ऑड मिक्स कर दें, सारे दुनिया के इवन नंबर्स ले लूँ, सारे दुनिया के ऑड नंबर्स ले लूँ, तो क्या बनेंगे बताओ? कोई कहे कि एक थैले में दुनिया के सारे इवन नंबर्स डाल दे, दूसरे थैले, उसी थैले में वापस दुनिया के सारे ऑड नंबर्स भी डाल दे, तो अब उस थैले में किस तरह के नंबर्स हैं बताओ?
Integers.
Integers, very good, integers. सारे इंटीजर्स हो गए ना, क्योंकि इवन और ऑड होते ही इंटीजर्स हैं, या तो टू से डिविजिबल होने वाले या टू से ना डिविजिबल होने वाले। तो कुल मिला के सारे ही डाल दिए, टू से डिविजिबल होने वाले भी डाल दिए, नॉट डिविजिबल भी डाल दिए, तो अब सारे के सारे इंटीजर्स का ग्रुप बन गया हमारे पास। ठीक है। Prime and composite numbers, ये इंपॉर्टेंट है। देखो, प्राइम को हिंदी में बोलते हैं अभाज्य और कॉम्पोजिट को हिंदी में बोलते हैं भाज्य। एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, जैसे इवन ऑड का अपोजिट, ऑड इवन का अपोजिट, सिमिलरली प्राइम कॉम्पोजिट का अपोजिट एंड कॉम्पोजिट प्राइम का अपोजिट। अब प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? पहली बात, प्राइम नंबर्स पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं। ठीक है साहब, पॉजिटिव इंटीजर्स तो सर वन से शुरू होते हैं, वन टू थ्री फोर, क्या सारे ही प्राइम है क्या? नहीं, सारे प्राइम नहीं है। वो जो कि डिविजिबल बाय दुनिया में केवल एग्जैक्टली दो नंबर से डिविजिबल हो, जो दुनिया में एग्जैक्टली एग्जैक्टली मतलब दो से तीन भी नहीं होना चाहिए और दो से एक भी नहीं होना चाहिए, तीन से चार भी नहीं होना चाहिए, दो मतलब दो, ये केवल दो नंबर से डिविजिबल होते हैं। किस किस से होते हैं सर? एक तो वन से तो हमेशा होंगे और एक खुद से हमेशा होंगे। One and itself, one and itself, जिस जो केवल वन की शादी में जाए और इटसेल्फ की शादी में जाए। शादी में जाने का मतलब है उसकी टेबल में दिखाई दे। जो केवल वन की टेबल में दिखाई दे और खुद की टेबल में दिखाई दे वो प्राइम है। जो इस रूल को ब्रेक करेगा वो प्राइम नहीं है, वो कॉम्पोजिट है। जो इंटीजर्स प्राइम नहीं है वो क्या हो जाते हैं फिर? कॉम्पोजिट हो जाते हैं। तो पॉजिटिव इंटीजर्स ही होते हैं पहली बात। Prime and composite negative integers का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, याद रखना। इवन और ऑड तो फिर भी नेगेटिव इंटीजर्स में भी होंगे, लेकिन प्राइम और कॉम्पोजिट केवल और केवल वन से शुरू होकर फिर बाकी के नंबर्स में चेक किए जाते हैं। वन से पहले प्राइम और कॉम्पोजिट नहीं देखा जाता। तो पॉजिटिव इंटीजर्स जो कि वन और इटसेल्फ की शादी में जाएँ या उसके टेबल में दिखाई दें, वो तो होंगे प्राइम नंबर्स। जो खुद की शादी में तो जाएगा ना यार, खुद की शादी है, और क्या वन की शादी में भी जाएगा ये, है ना। तो वन मतलब मान लो भगवान, इटसेल्फ मान लो खुद, भगवान की शादी में जाए, खुद की शादी में जाए, वो तो है प्राइम। और जो इन दोनों के अलावा तीसरी शादी में चला जाए जैसे कभी चिंकी की शादी में जा रहा है, कभी मिंकी की शादी में खाना खाने जा रहा है, कभी सोनू मोनू, तो वो फिर वो क्या है, वो प्राइम नहीं है। वो क्या है, वो तो भीड़ का हिस्सा हो गया एक तरीके से, वो कॉम्पोजिट नंबर। प्राइम मतलब क्या, प्राइम होना चाहिए, वीआईपी आदमी होना चाहिए, खुद की शादी में जाए और भगवान की शादी में जाए। ठीक है, क्लियर है, समझ आया? समझ आया क्या?
Yes sir.
The positive integers which are not prime, जो प्राइम नहीं है वो क्या हो जाएँगे, जो प्राइम नहीं है, जो वीआईपी नहीं है वो आम जनता, ठीक है, जो आम जनता नहीं है वो वीआईपी।
Yes sir.
ठीक है जी, चलते हैं आगे। अब एग्जाम्पल्स पॉजिटिव इंटीजर से शुरू करेंगे तो सबसे छोटा प्राइम नंबर आएगा दो, फिर तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह। प्रूव करो, देखो टू, वन की टेबल, वन की टेबल में ये सारे दिखाई दे रहे हैं, ये सारे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन टू जो है केवल टू की टेबल में आएगा, थ्री थ्री की टेबल में आएगा, फाइव फाइव की टेबल में, सेवन सेवन की में, इलेवन इलेवन की में, थर्टीन थर्टीन की में, सेवनटीन सेवनटीन की में, नाइनटीन नाइनटीन की में। क्या ये कभी किसी दूसरी टेबल में दिखाई देते हैं क्या आपको बताओ? कभी आपको इलेवन को, इलेवन को कभी आपने देखा है थ्री की टेबल में बोलो, या सेवन की टेबल में, या किसी और नंबर की टेबल में? ये इलेवन क्या है, खुद की शादी में जाता है, बस खुद की शादी में खाना खाता है। कभी आप इलेवन को ये नहीं देखोगे कि चिंकी की शादी में जाके खाना खाते हुए प्लेट भर के खाना खा रहा हो, नहीं दिखेगा आपको। समझ आया क्या? बोलो।
Yes.
ठीक है, ये केवल खुद की शादी में या भगवान की शादी में, ठीक है, ओके। कॉम्पोजिट नंबर्स, जो भीड़ है आम हिस्सा है, कहीं भी जो मुँह उठा के भाग जाते हैं और खाना खा, खाना खाते हुए दिखाई देते हैं। जैसे टेन जो है, टेन को पकड़ता हूँ मैं, भाई टेन तू कहाँ कहाँ दिखता, दिखता है मुझे दिन भर में? तू एक तो वन की शादी में, भगवान की शादी में तो जाएगा ही जाएगा, खुद की शादी में भी जाएगा ही जाएगा, नहीं तो शादी नहीं होगी। लेकिन भैया तू टू की शादी में क्या कर रहा है? तू तो टू की टेबल में भी दिखाई दिया था और तू तो फाइव की टेबल में भी दिखाई दिया था। बदतमीज आदमी है एक तरफ, एक, एक नंबर का, ठीक है ना। तो ऐसे बदतमीज लोगों को कहाँ डालेंगे? कॉम्पोजिट नंबर्स में डालेंगे। समझ आया? समझ आया क्या?
Yes sir.
ठीक है, श्रेष्ठ समझ में आ रहा है? बोलो। एक और उठा लो, चलो सिक्सटीन उठा ले, नहीं एटीन उठा लो, चलो एटीन देखो, भगवान की शादी में दिखेगा, खुद की शादी में ऑब्वियसली दिखेगा, दिखना भी चाहिए। लेकिन ये टू की शादी में भी दिखता है, टू नाइन जा एटीन। ये थ्री की शादी में भी दिखता है, थ्री सिक्स जा एट।
सर
ये सिक्स की शादी में भी दिखता है, सिक्स थ्री जा एट। हाँ बोलो।
सर स्कूल का टाइम हो गया।
हाँ हाँ आप लोग जाओ, जिसका स्कूल का टाइम हो गया, जो कनेक्टेड रहे, रुक जाओ, पाँच दस मिनट की क्लास और लेंगे, फिर आप बाद में वीडियो देख लेना जो लीव कर रहे हैं अभी, ठीक है। अट्ठारह जो है देखो, टू की शादी में भी है, थ्री की शादी में भी है और सिक्स की शादी में भी है, तो एक दो तीन चार पाँच लोगों की शादियों में दिख रहा है, पाँच लोगों की शादी में दिख रहा है, जबकि दिखना कितने की शादी में चाहिए था? एग्जैक्टली टू, एग्जैक्टली। तो ये सब क्या हो जाएँगे? कॉम्पोजिट नंबर्स हो जाएँगे। फाइन। अब one is neither prime nor composite. One को ना तो प्राइम की कैटेगरी में डाला, ना तो तू वीआईपी है, ना ही तू आम जनता है। ऐसा क्यों? क्योंकि वन तो खुद भगवान है, वन तो खुद भगवान है भाई, भगवान इंसान थोड़ी ना हो सकता है, ना तो ये वीआईपी इंसान है और ना ही ये आम इंसान, ये तो भगवान है। और देखो वन जो है भगवान है खुद, तो भगवान तो भगवान की शादी में ही जाएँगे, ठीक है ना। तो वन जो है वो केवल और केवल वन की शादी में दिखाई दे रहा था। वन जो है वो केवल और केवल वन की शादी में दिखाई दे रहा था। तो जो दो लोगों की शादी में जाए वो होता है प्राइम, जो दो लोगों की शादी में जाए, तो ये एक लोग की शादी में गया, इसलिए ये प्राइम नहीं है, इसलिए ये प्राइम नहीं है। समझ में आ गई बात? तो इसलिए वन को नीदर प्राइम माना गया है। और कॉम्पोजिट क्या होता है? जो दो से ज्यादा लोगों की शादी में दिखाई दे। तो ना तो ये दो लोगों की शादी में दिखाई दिया, इसलिए ये प्राइम भी नहीं है, और ना ही ये दो लोगों से ज्यादा लोगों की शादी में दिखाई दिया, इसलिए ये कॉम्पोजिट भी नहीं है। प्राइम नहीं है, कॉम्पोजिट नहीं है, भैया आप भगवान हो, आप तो स्वयं परमात्मा हो। One is neither prime nor composite. Clear है यहाँ तक कॉन्सेप्ट सबको? हम्म,
Yes sir.
Okay, next. अब कुछ नोट्स हैं प्राइम और कंपोजिट के। देखो सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा होता है दुनिया का? सबसे छोटा प्राइम नंबर टू से स्टार्ट किया था ना अपने, भाई वन तो भगवान है, तो वन के बाद अगली टू की बारी आई थी। तो सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा होता है दुनिया में? टू होता है। कौन सा होता है बोलो? स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर टू। और टू ही अकेला ऐसा प्राइम नंबर है, टू ही अकेला ऐसा प्राइम नंबर है जो कि इवन है, जो कि इवन है। बाकी जितने भी प्राइम नंबर्स हैं सब ऑड हैं। इवन ऑड सीखा था ना अभी, टू से डिविजिबिलिटी चेक करते हैं इवन और ऑड में। तो देखो ये प्राइम नंबर्स की सीरीज है, इसके अंदर टू ही अकेला ऐसा प्राइम नंबर है जो कि इवन है। बाकी जितने भी प्राइम नंबर्स आ रहे हैं थ्री फाइव सेवन इलेवन, वो सारे ऑड नंबर्स। अब अब आगे चलते जाओगे कोई भी इवन नहीं मिलेगा आपको, सारे के सारे ऑड ही मिलेंगे। तो सेकंड पॉइंट क्या कहता है कि the only prime number which is even is two. केवल अकेला ऐसा प्राइम नंबर जो इवन है वो है two, rest all prime numbers are odd. बचे हुए सारे के सारे प्राइम नंबर्स ऑड होते हैं। और एक और कैलकुलेशन अपने को याद रखनी है, और कल का होमवर्क भी मार्क कर लो। वन से लेके हंड्रेड के बीच में जितने भी प्राइम नंबर्स होते हैं सब लिख के लाने हैं नोटबुक में, और लिख के मुझे सेंड करने हैं। वन से लेके हंड्रेड तक जितने भी प्राइम नंबर से लिख के आने, और आप काउंट करोगे तो मैं आपको हिंट दे देता हूँ कितने प्राइम नंबर्स निकलेंगे वो ट्वेंटी फाइव प्राइम नंबर। तो ये एक नंबर है, एक कैलकुलेशन है जो आपको जहन में रखनी है। कई बार क्वेश्चन आता है कि एक से लेके सौ के बीच में कितने प्राइम नंबर्स हैं, तो ऑब्वियसली अगर आपको ध्यान नहीं होगा तो आप गिनने बैठोगे, तो गिनने बैठोगे तो शायद करेक्ट कर भी लो, लेकिन टाइम वेस्ट ना हो इसलिए फिक्स एक नंबर याद रखो कि एक से लेके सौ के बीच में पच्चीस प्राइम नंबर्स होते हैं, पच्चीस प्राइम नंबर्स होते हैं। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? बोलो, क्लियर है क्या यहाँ तक?
बोलो अंश, क्लियर है? ओके। अब मुझे अंश आप ये बता, मुझे ये बता सकते हो बेटा कि एक से लेके पच्चीस, एक से लेके सौ के बीच में पच्चीस तो प्राइम नंबर्स हैं, लेकिन how many composite numbers are there between one and one and hundred?
Yes sir.
Common sense से बता सकता है कोई कि एक से लेके सौ के बीच में कंपोजिट नंबर्स कितने होंगे?
Sir seventy five.
गलत। अरे भैया वन को कहाँ काउंट कर लिए, वन तो भगवान है। सेवेंटी फोर, सेवेंटी, ठीक है ना।
Seventy four.
तो कॉमन सेंस से आप वो भी बता सकते हो। पच्चीस प्राइम नंबर हो गए, एक तो खुद भगवान हो गए, छब्बीस तो यही होगा, सौ में छब्बीस गए, चौहत्तर कंपोजिट नंबर्स होंगे एक, एक से लेके सौ के बीच में। तो ये आपका नंबर्स का इंट्रोडक्शन यहाँ पे खत्म होता है, ठीक है ना। नंबर्स का इंट्रोडक्शन खत्म होता है। देखो एक्सरसाइज नंबर वन में शायद नंबर्स का इंट्रोडक्शन है, तो वो तो मेरे हिसाब से कंप्लीट है। देख लो, आ जाओ एक बार, आ जाओ, आ जाओ। हम्म, देखो पहला question, is zero a, is zero a rational number? क्या जीरो एक रैशनल नंबर है? बताओ, बताओ अंश, क्या जीरो रैशनल नंबर है क्या? हम्म, Yes sir.
Yes sir.
क्यों है, कारण बता सकते हो?
Sir क्योंकि अपन इसको पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं।
लिख सकते हैं। देखो जीरो को आप zero by one, zero by two, zero by three ऐसे लिखते जाओ, zero by minus seven, zero by minus ten, infinite तरीके से लिख सकते हैं। देखो जिसको एक तरीके से भी लिख पाते हैं वो होता है रैशनली, इसको तो आप अनंत रूप से लिख पाते हो। और हर एक नंबर को, हर एक रैशनल नंबर को आप अनंत रूप से पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हो, जरूरी नहीं है एक बार की फॉर्म में, ठीक है ना। बहुत सारी फॉर्म में आप पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हो। और हर बार, हर बार पी और क्यू दोनों इंटीजर्स हैं। देखो जीरो भी इंटीजर, वन भी इंटीजर, जीरो भी इंटीजर, टू भी इंटीजर, जीरो भी इंटीजर, थ्री भी इंटीजर, जीरो भी इंटीजर, माइनस सेवन भी इंटीजर, जीरो भी इंटीजर, माइनस, तो इसीलिए मैं कह दूँगा यस, यस, जीत गए आप। Zero is a, zero is a rational number because we can write it in the form p by q where p and q are integers। और जितनी बार भी मैंने लिखा q को एक बार भी मैंने जीरो नहीं लिया, डिनोमिनेटर में जीरो नहीं लेना है, ठीक है। Second question, find six rational numbers between three and four. तीन और चार के बीच में आपको छह रैशनल नंबर्स पता करने हैं। देखो इस तरह के क्वेश्चंस को हम कैसे अटेम्प्ट करेंगे। वैसे तो आप इनफाइनाइट रैशनल नंबर्स बता सकते हो, तीन और चार के बीच में आप इनफाइनाइट रैशनल नंबर्स बता सकते हो। देखो जैसे कि three point one, three point two, three point three, ये सब रैशनल हैं। भाई थ्री पॉइंट वन को क्या लिख दोगे, thirty one by ten rational. Three point two को क्या लिख दोगे, thirty one by thirty two by ten rational. तो ऐसे इनफाइनाइट लिख सकते हो। इवन जैसे थ्री पॉइंट टू और थ्री पॉइंट थ्री के बीच में भी इनफाइनाइट है, जैसे three point two one, three point two two, इन दोनों के बीच में भी इनफाइनाइट है, जैसे three point two one one, three point two one two, इन दोनों के बीच में भी इनफाइनाइट है, जैसे कि three point two one one one. तो बहुत सारे रैशनल नंबर्स हैं तीन और चार के बीच में, इतने हैं कि आप गिन भी नहीं सकते, जिंदगी खत्म हो जाएगी लेकिन वो खत्म नहीं होंगे। लेकिन अब जब क्वेश्चन जब आता है तो आप एक फिक्स पैटर्न पे, जैसा एनसीईआरटी में उसने आपको बताया है वैसे ही फिक्स पैटर्न पे आप छह रैशनल नंबर्स निकाल के देते हो। वो कैसे देते हो, देखो हम क्या लिखेंगे, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप एक चीज़ समझना बेटा, बच्चों, कि बिटवीन और एंड ये दो प्रीपोजिशन जब यूज़ करता है, इनका कॉम्बिनेशन यूज़ करता है तो उसमें ना तो थ्री शामिल होता है, ना फोर शामिल होता है। यानी थ्री भी नहीं लेना है, फोर भी नहीं लेना है, थ्री और फोर के बीच में लेना है, ठीक है? लेकिन अगर कल को three and between three and four की जगह फ्रॉम एंड टू का कॉम्बिनेशन दे दे, तब आप थ्री को भी काउंट कर सकते हो और फोर को भी काउंट कर सकते हो, ठीक है? तो ये बात याद रखना। अब यहाँ पे बिटवीन और एंड है तो थ्री और फोर नहीं लेना है, बीच के लेना है। कैसे लेंगे? थ्री लूँगा मैं यहाँ पे यहाँ पे मैं फोर लूँगा। सबसे पहले मैं थ्री को रैशनल नंबर बनाऊँगा। कैसे? थ्री बाय वन, फोर को भी रैशनल नंबर बनाऊँगा, फोर बाय वन, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, अपने को छह चाहिए। कितने चाहिए बच्चों? कितने चाहिए? छह।
छः।
तो आप क्या करोगे, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को सात से डिवाइड करोगे, एक ज़्यादा, एक ज़्यादा कर देना ना, दोनों को, इसको भी और इसको भी। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेवन वन जा सेवन, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, सेवन वन जा सेवन। बच्चों मुझे एक चीज बताना अंश, कि twenty one by seven three होता है क्या?
Yes sir.
और twenty eight by seven four होता है क्या?
Yes sir.
तो थ्री और फोर के बीच के नंबर्स निकालने का मतलब क्या ये हो जाएगा कि इन दोनों के बीच का नंबर निकाल दूँ? बात तो एक ही है, बोलो।
Yes sir.
और इन दोनों के बीच के नंबर कैसे निकालोगे आप? देखो जरा, 21 और 28 में सात का गैप हो गया। कितने का गैप हो गया? सात का गैप हो गया। चलो 21 और 28 दोनों ही शामिल नहीं करोगे जब आप, तो बीच में छह नंबर्स बचे। कौन कौन से? 22, 23, 24, 25, 26 और 27। सबको कर दो सेवन से डिवाइड। बाईस बटे सात, तेईस बटे सात, चौबीस बटे सात, पच्चीस बटे सात, छब्बीस बटे सात और सत्ताईस बटे सात। ये मिल गए आपको छह rational numbers between three and four. Answer समझ आया क्या?
Yes sir.
बहुत आसान है। पहले तो रैशनल नंबर बना दो वन से डिवाइड करके, और जितने भी नंबर्स पूछ रहा है उससे एक ज्यादा से मल्टीप्लाई कर दो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में। तो तीन और चार के बीच में गैप नहीं दिख रहा था, लेकिन अब 21 और 28 के बीच में छह नंबर्स का गैप दिख गया। वैसे तो सात नंबर्स का गैप दिखा, बट क्योंकि बिटवीन और एंड यूज कर रहा है तो 21 28 दोनों यूज नहीं कर सकते, तो वो छह नंबर्स का गैप आपको बीच में दिखाई दे। 21 28 वैसे आठ नंबर है, इक्कीस से लेकर इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, आठ नंबर सही है। आठ में से इक्कीस नहीं ले सकता, अट्ठाईस नहीं ले सकता, क्योंकि बिटवीन और एंड है। बीच के छह तो उठा लो, बीच के छह उठा के divide by seven, divide by seven, divide by seven, और सारे के सारे रैशनल हैं क्योंकि सबके सब पी बाई क्यू की फॉर्म है। ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Yes sir.
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। आज आप स्कूल नहीं जा रहे क्या?
सर जाएँगे
कितने बजे?
नौ बजे।
अच्छा आपका नौ बजे का हाँ find five rational numbers between three by five and four by five अब थ्री बाय फाइव और फोर बाय फाइव के बीच में पाँच रैशनल नंबर्स निकालने हैं। Three by five and four by five तो three by five and four by five के बीच में पाँच कितने निकालने सर? पाँच निकालने। तो देखो डिनोमिनेटर तो ऑलरेडी सेम मिल गया मुझे। डिनोमिनेटर ऑलरेडी सेम मिल गया। एक चीज़ याद रखना, पहले नंबर को रैशनल नंबर में कन्वर्ट करना। देखो क्या क्या चीज़ें याद रखनी है। नंबर को रैशनल नंबर की फॉर्म में लिखना है, या फिर यूँ कहूँ पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखना है। पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखने के बाद अगला काम ये करना है कि जो ये क्यू है ना, वो should be same Q is same of both the numbers ये आपको मेक श्योर करना है। डिनोमिनेटर सेम होना चाहिए। जैसे पिछले क्वेश्चन में क्या था? पिछले क्वेश्चन में था थ्री एंड फोर तो थ्री एंड फोर को सबसे पहले आपने क्या किया? थ्री को सबसे पहले आपने पी बाई क्यू की फॉर्म में किया। फोर को भी आपने सबसे पहले पी बाई क्यू की फॉर्म में किया। और फिर आपने मेक श्योर किया कि दोनों का डिनोमिनेटर सेम था, तभी आप आगे बढ़ पाए। तो ये दो काम करने हैं। सबसे पहले पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखना, फिर डिनोमिनेटर सेम करना। अब इस क्वेश्चन में क्या हुआ? पी बाई क्यू की फॉर्म में तो ऑलरेडी वो दिखाई दे रहा है। और दूसरी चीज़ डिनोमिनेटर भी सेम दिखाई दे रहा है। तो बस आगे बढ़ो फिर। लेकिन किसी क्वेश्चन में ऐसा हो सकता है कि डिनोमिनेटर सेम ना दिखाई दे, जैसे अभी एक क्वेश्चन में करके भी बता दूँ। ठीक है तो हम क्या करेंगे? अगला काम करेंगे हम तो। कितने नंबर चाहिए भैया आपको? पाँच चाहिए ना, हम छह से मल्टीप्लाई कर देंगे numerator and denominator. Three into six क्या हो जाएगा? एटीन, फाइव सिक्स जा थर्टी। फोर इंटू सिक्स क्या हो जाएगा? चौबीस और फाइव सिक्स जा थर्टी। देख लो भैया, अट्ठारह से चौबीस के बीच में पाँच नंबर मिल जाएँगे आपको। उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस। चौबीस तो ले नहीं सकता क्योंकि उन दोनों के बीच में तो चौबीस तो लेना नहीं है। डिवाइडेड बाय वो जो डिनोमिनेटर आया वो करना फिर thirty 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 thirty. Answer. ये हो गए पाँच rational numbers between three by five and four by five. समझ आया?
Yes sir.
ठीक है, चलिए अब मैंने क्या कहा था भाई, एक ऐसा क्वेश्चन ले लेते हैं जिसमें डिनोमिनेटर सेम ना हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल ले लो आप, मैंने ले लिया one by two and one by three. अब ये पी बाई क्यू के फॉर्म में तो है बट इनका डिनोमिनेटर सेम नहीं है। तो पहला काम डिनोमिनेटर सेम करना है। डिनोमिनेटर सेम करने का मतलब है इनका एलसीएम लेना है। क्या लेना है इनका? एलसीएम। सपोज़ करो थ्री, तीन और दो का एलसीएम क्या होता है? छह। तो टू थ्री जा सिक्स, पहला नंबर ये आया। थ्री टू जा सिक्स, दूसरा नंबर। पहला नंबर क्या आ गया? थ्री बाय सिक्स, दूसरा नंबर क्या आ गया? टू बाय सिक्स। समझ आया? यानी कि वन बाय टू को मैं थ्री बाय सिक्स भी लिख सकता हूँ और वन बाय थ्री को मैं टू बाय सिक्स भी लिख सकता हूँ। बोलो लिख सकता हूँ?
लिख सकता हूँ क्या?
Yes sir.
Three by six one by two होता है ना, और two by six one by three होता है ना, होता है ना? तो मैंने वैल्यू चेंज नहीं करी है, देखो। मैंने वैल्यू वही रखी है, बस उसको दूसरी फॉर्म में लिख दिया। ऐसा करने से फ़ायदा ये हुआ कि ये और ये मिल गए सेम, ये तो चाहते थे। अब अब आपको जितने भी नंबर चाहिए उससे एक ज़्यादा से मल्टीप्लाई कर दो। फॉर एग्जांपल अगर आपको पाँच नंबर चाहिए तो छह से मल्टीप्लाई कर दो, इधर भी और इधर भी। तो थ्री सिक्स या eighteen by thirty six six two जा twelve by thirty six. Twelve और एटीन के बीच में thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen हो गए पाँच, डिवाइडेड बाय वही thirty six, thirty six, thirty six, thirty six, thirty six. पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा, चौथा और पांचवा। क्लियर है? ठीक है ना?
Yes sir.
तो डिनोमिनेटर सेम नहीं हो तो एलसीएम लेके डिनोमिनेटर सेम करो और उसके बाद फिर डिनोमिनेटर सेम हो जाए तो फिर वही काम करना है आपको, क्या? जितने नंबर पूछे इसे एक ज़्यादा से मल्टीप्लाई कर देना। चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे, last question of the exercise. State whether the following statements are true और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स बताना, रीजंस भी बताना है। दुनिया का हर एक नेचुरल नंबर होल नंबर होता है, बताओ ट्रू है कि फॉल्स है? क्या दुनिया का हर एक नेचुरल नंबर होल नंबर होता है क्या? हम्म, No, it is false, क्योंकि नेचुरल नंबर्स के अंदर तो केवल वन टू थ्री ही काउंट होते हैं, फोर फाइव और होल नंबर के अंदर।
No sir.
तो ये बेटा ट्रू हुआ ना, फॉल्स क्यों हुआ? अरे एक बार मीटिंग लीव करके वापस आओ, देखो बंद होने वाली है, फिर बताता हूँ। अंश आवाज आ रही है?
Yes sir.
बेटा नेचुरल नंबर एक छोटी कैटेगरी है, होल नंबर एक बड़ी कैटेगरी है। तो छोटी कैटेगरी हमेशा बड़ी कैटेगरी होती है, लेकिन कभी भी बड़ी कैटेगरी छोटी कैटेगरी नहीं होती। इस, अगर इसका उल्टा क्वेश्चन होता कि every whole number is a natural number, तब आप इसको फॉल्स साबित करते। अभी ये ट्रू है। देखो दुनिया का हर एक नेचुरल नंबर होल नंबर होगा।
Yes.
नेचुरल नंबर कौन सा है? One two three four five. मुझे बताओ क्या वन होल नंबर नहीं है? बिल्कुल है। टू होल नंबर नहीं है? है। थ्री नहीं है क्या? है। फोर नहीं है क्या? है। फाइव नहीं है क्या? है। सिक्स नहीं है क्या? जितने भी नेचुरल नंबर सो ऑन चलते जाओ, सारे के सारे होल नंबर्स है ना? बोलो।
Yes sir.
लेकिन इसका उल्टा क्वेश्चन होता है कि हर एक होल नंबर नेचुरल नंबर है तो फॉल्स हो जाता है, क्योंकि जीरो एक होल नंबर है बट वो नेचुरल नंबर नहीं निकलता, वो स्टेटमेंट फॉल्स हो जाता। ठीक है, समझ आया?
Yes sir.
छोटी कैटेगरी बड़ी कैटेगरी हमेशा होगी, लेकिन बड़ी कैटेगरी छोटी कैटेगरी हमेशा नहीं होगी, ये चीज याद रखना, ठीक है ना। अभी जैसे अपन ने नोट्स में भी सीखा था, अपन ने अभी नोट्स में भी सीखा था, देखो भाई नंबर्स दो तरह के हैं, रियल इमेजिनरी, फिर रैशनल इरेशनल।
Yes.
अब मैं आपसे पूछूँ कि सारे के सारे रैशनल नंबर्स रियल हैं क्या? बिल्कुल होंगे ना यार, क्योंकि छोटी है, छोटी से बड़ी में तो आप जा पाओगे। सारे के सारे इरेशनल भी रियल हैं क्या? बिल्कुल वो भी है, लेकिन आप उल्टा नहीं कह सकते कि सारे के सारे रियल रैशनल हैं, नहीं, ये गलत हो जाएगा। या आप ऐसे भी नहीं कह सकते कि सारे के सारे रियल हैं इरेशनल हैं, ठीक है। आप ऐसे नहीं कह सकते कि सारे के सारे नंबर रियल हैं, आप ऐसे भी नहीं कर सकते कि सारे के सारे नंबर इमेजिनरी। बड़ी से छोटी नहीं कह सकते, छोटी से बड़ी कह सकते हैं। समझ आया?
Yes sir.
Okay. Every integer is a whole number. अब आप सुनो, इंटीजर बड़ी कैटेगरी है, इंटीजर बड़ी कैटेगरी है, पॉजिटिव नेगेटिव न्यूट्रल। होल तो छोटी कैटेगरी है, होल तो इंटीजर से छट के आई है, छटनी करके आई है, आई है कि नहीं आई है बताओ? नेगेटिव को काट के आई है ना, ठीक है। तो सारे के सारे इंटीजर होल नंबर नहीं होंगे, ये फॉल्स हो जाएगा। यहाँ पे आप बड़ी से छोटी कैटेगरी में जा रहे हो, ठीक है ना। जैसे इंटीजर तो माइनस थ्री भी है, लेकिन माइनस थ्री होल नंबर नहीं है, तो ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है।
Yes sir.
अच्छा, सारे के सारे रैशनल नंबर होल नंबर है, ये सरासर गलत, ये तो सरासर गलत है।
Whole.
रैशनल नंबर के अंदर तो डेसिमल नंबर्स भी आते हैं, जैसे हमने देखा था 1.5, 3.6, लेकिन होल नंबर तो इंटीजर्स का पार्ट था, कंप्लीट नंबर्स ही आते हैं इसमें तो, है ना, 0 1 2, ये सब कंप्लीट नंबर्स आते हैं। 3.6 जो है वो रैशनल तो है बट वो होल नहीं है। अब आपको इस क्वेश्चन में रीजंस भी देने थे तो आप एक एक एग्जाम्पल दे सकते हो, है ना, जिसमें है। जैसे नेचुरल नंबर तो होल नंबर है ही सही, इसमें तो कोई आप एग्जांपल नहीं दे सकते, आप कह दोगे कि दुनिया के सारे नेचुरल नंबर होल नंबर सीधे सीधे। लेकिन जिसमें नहीं है उसमें आप एक क्रॉस एग्जांपल दे सकते हो, जैसे कि सारे के सारे इंटीजर होल नंबर नहीं है तो कोई भी एक इंटीजर ले लो जो होल नंबर नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपने ले लिया integer minus two, but minus two is not a whole number, तो ये इसका रीजन हो गया, इसके फॉल्स होने का रीजन हो गया। देखो सच को सच साबित करने का कोई रीजन नहीं होता, सच हमेशा सच होता है, लेकिन गलत को गलत साबित करने का रीजन होता है, ठीक है। तो ये गलत है तो उसको एक रीजन से बताओगे कि because minus two is a integer but it is not a whole number, तो ये प्रूव हो गया कि सारे के सारे इंटीजर होल नंबर नहीं होते हैं। सिमिलरली रैशनल नंबर ले लो, जैसे अभी लिया था मैंने 3.6, 3.6 is a rational number, 3.6 is a rational number but it is not a whole number, तो ये क्रॉस एग्जाम्पल हो गया, it is not a whole number, so we can say that कि दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स। ये ट्रू है, ये फॉल्स है, ये फॉल्स है, बताओ तीनों में कोई डाउट?
No sir.
No sir, okay. तो एक्सरसाइज वन तो हो गई और टू फिर कल ही शुरू करते हैं, देखते हैं टू में क्या क्या कहता है वो। तो ये प्लॉट करने के लिए कहेगा, तो ये आपका नेक्स्ट टॉपिक है, नोट्स में भी देख सकते हो। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा कि how to locate a irrational number. एक इरेशनल नंबर को how to represent irrational numbers on number line. तो एक एक दिन एक एक एक्सरसाइज उठाएँगे। How to represent irrational numbers on the number line. Number line पे आपने आज तक रैशनल नंबर्स प्लॉट किए होंगे, one two three, three point five, seven point six, वो तो किए ही होंगे। इरेशनल नंबर जो आज अपन ने सीखे हैं root two, root three, root five, उनको कैसे अपन नंबर लाइन पे प्लॉट करेंगे वो अपन सीखेंगे। तो नेक्स्ट क्लास में आपको कुछ कॉम्पस और ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स लेकर बैठना है, क्योंकि एक प्रोसेस आपको सिखाया जाएगा। क्लियर है? आज के लिए काफी है। एक्सरसाइज 1.1 हो चुकी है, ठीक है ना। चलिए तो 1.2 का इंट्रोडक्शन कल देखेंगे। Thank you so much for listening to us, have a nice day, keep.